पार्ठ 10.3 कारक या केस कारक की परिभाशा वाक्य में प्रयूक्त संग्या या सर्वनाम का वाक्य की क्रिया के साथ जो संबंध होता है उसे कारक कहते हैं परसर्ग या कारकिये चिन वाक्य में प्रयूक्त संग्या या सर्वनाम तथा क्रिया के बीच के इस संबंध को हिंदी में प्रायाह ने, से, को, में, पर आदी परसर्गों या पोस्ट पुजिशन से दिखाया जाता है इन्ही परसर्गों को कारकिये चिन कहते हैं कारक के भेद कारक के मुख्यत छे भेद हैं एक, करता कारक, क्रिया को करने वाली संग्या दो, कर्म कारक, जिस संग्या पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़े तीन, कर्ण कारक, वह संग्या जो क्रिया को करने में साधन बने 4. संप्रदान कारक जिस संग्या के लिए क्रिया होती हो 5. अपादान कारक जिस संग्या से अलग होने का भाव प्रकट हो 6. अधिकरन कारक जो संग्या क्रिया के घटित होने का आधार बने कुछ विद्वान इन छे कारकों के अलावा निम्न लिखे दो कारकों को भी कारक मानते हैं साथ संबंध कारक क्रिया से संबंध ना बता कर दो संग्याओं के बीच के संबंध को बताने वाला आठ संबोधन कारक वह संग्या जिसे वक्ता द्वारा संबोधित किया जाए वाक्य में संग्या के जिस रूप से यह पता चले कि वह संग्या क्रिया करने का कारे कर रही है तो वह संग्या करता कारक में कही जाती है 2. कर्म कारक या कारकिये चिन शून को वाक्य की जिस संग्या पर क्रिया का फल या प्रभाव पढ़ता है वह संग्या कर्म कारक में कही जाती है निम्न लिखित वाक्यों को देखिए 1. मां बच्चे को बुला रही है 2. उसने किताब फार डाला 3. बच्चे तबला बजा रहे हैं 3. कर्ण कारक या कारकिये चिन से कर्ण का अर्थ है साधन या इंस्ट्रुमेंट अर्थात वाक्य की क्रिया को पूरा करने में जो संग्या साधन का कारे करती है वह कर्ण कारक में कही जाती है कर्ण कारक के कारकिये चिन्हों का प्रयोग एक, बच्चे ने बोतल से दूध पिया दो, मुझे फोन से सुचित करना तीन, पुलिस ने चोर को डंडे से पीटा चार, लड़कियों ने पैंसिल से चित्र बनाए चार, संप्रदान कारक या कार किये चिन के लिए को वाक्य की क्रिया जिस संग्या के लिए घटित होती है वह संग्या संप्रदान कारक में कही जाती है संप्रदान कारक के कार किये चिन हों का प्रयोग एक, हमने मरीजों के लिए कंबल भिजवाए दो, मा ने मेरे लिए हलुआ बनाया 3. मा ने मौसी को मिठाई भेजी 4. हमने भिखारियों को दान दिया 5. अपादान कारक या कारकिये चिन से वाक्य की क्रिया की द्वारा जिस संग्या से या किसी अन्य संग्या का अलग होने का भाव प्रकट होता है वे संग्या अपादान कारक में कही जाती है अपादान कारक का चिन से है, जो अलग होने के अर्थ में प्रयुक्त होता है अपादान कारक के कारकिये चिन्हों का प्रयोग एत, पेड से पत्ते गिर रहे हैं दो, समुद्र से तेल निकाला जाएगा तीन, वह नदी से पानी भर लाया चार, वह ट्रेन से बाहर आ गई छे, अधिकरन कारक या कारकिये चिन्ह में, पर, उपर, के उपर, के भीतर, के पहले, को वाकिय में क्रिया जिस थान या समय पर घटित होती है उस थान या समय का आधार बनने वाली संग्या अधिकरन कारक में कही जाती है अधिकरन कारक के कार किये चिन्हों का प्रयोग एक, बिल्ली रसोई में है दो, बच्चे छट पर खेल रहे हैं तीन, वह मेज के उपर पैर रखकर बैठा है चार, घर के भीतर कोई चोर है पांच, वह शाम को आएगा छे, हम दिसंबर में शिमला जाएंगे साथ, वह तीन बच कर पच्चिस मिनट पर पहुँचा साथ, संबंध कारक या कार किये चिन्न का, के, की, रा, रे, री जहां किसी संग्या या सर्वनाम का संबंध किसी दूसरी संग्या या सर्वनाम के साथ दिखाया जाता है वहाँ वह संग्या संबंध कारक में होती है संबंध कारक के कार किये चिन्हों का प्रयोग 1. ये बच्चों की किताबे हैं 2. उसने कपड़े की दुकान खोली है 3. गर्मियों में पत्थरों का मकान बहुत गरम हो जाता है 4. राम के सभी बेटे बहुत होशियार है 5. मेरी कमीज फट गई है 6. हमारी कहानिया पत्रिका में छपी है 8. संबोधन कारक या कार किये चिन्ह अरे, हे, रे, ओ, आदी जब वाक्य में किसी संग्या का ध्यान अकर्षित किया जाए या उसे संबोधित किया जाए तो वह संग्या संबोधन कारक में कही जाती है संबोधन कारक के कार किये चिन्हों का प्रयोग 1. अरे, लड़के, इधर मत पैठ 2. हे, भाई, जरा इधर तो आना 3. भाईयों और बहनों अपने प्यारे नेता को वोट दें 4. लड़कियों चाकू से मत खेलो हमने सीखा वाक्य में प्रयुक्त संग्याओं का उस वाक्य की क्रिया के साथ जो संबंध होता है उस संबंध का नाम कारक है हिंदी में कुल आठ कारक माने गए हैं कर्ता, कर्म, कर्ण, संप्रदान, अपादान, अधिकरण, संबंध तथा संबोधन प्रतेक कारक को विभिन कारकिये चिन्हों द्वारा व्यक्त किया जाता है कुछ कारकिये चिन एक से अधिक कारकों में प्रयुक्त हो सकते हैं